इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Lamosyn 100 टैबलेट एक एंटी एपिलेप्टिक यानी कि मिर्गी रोधी दवा है जिसका उपयोग दो स्थितियों, मिर्गी और बाइपोलर डिसऑर्डर के इलाज में किया जाता है। यह मस्तिष्क में मिर्गी के दौरों का कारण बनने वाले संकेतों को अवरुद्ध करके काम करता है और अत्यधिक मूड स्विंग होने से रोकता है। Lamosyn 100 टैबलेट का इस्तेमाल अकेले या अन्य दवाओं के साथ किया जा सकता है। इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक का निर्णय लेगा। आपकी स्थिति स्थिर होने तक यह धीरे धीरे बढ़ सकता है। इस दवा को काम करने में कई हफ्ते लग सकते हैं, लेकिन अधिकतम लाभ पाने के लिए इसे नियमित रूप से लेना ज़रूरी है। अगर आपको ठीक महसूस हो, तब भी जब तक आपका डॉक्टर ऐसा करने की सलाह न दे, तब तक आप इसे लेना बंद न करें। आपको अधिक दौरे पड़ सकते हैं या आपके बाइपोलर विकार की स्थिति और भी खराब हो सकती है। इस दवा के सबसे आम Side effects में त्वचा पर चकत्ते, सिर दर्द, मिचली आना और उल्टी, सोने में कठिनाई और चक्कर आना शामिल हैं। अधिकांश साइड इफ़ेक्ट ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर ये ठीक नहीं होते हैं या आपको इनसे परेशानी हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर त्वचा पर रैशेज या पपड़ी नजर आए तो अपने डॉक्टर को तुरंत सूचित करें। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। दीर्घकालिक इलाज की वजह से आपकी हड्डियों में कमजोरी यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस आ सकती है, जिससे हड्डी टूटने का जोखिम बढ़ जाता है। इस दवा लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर संबंधी समस्याएं, अवसाद या आत्महत्या के विचार आते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। साथ ही अपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, चाहे वे गर्भनिरोधक गोलियां ही क्यों न हों। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो खुराक को एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़ सकती है। अपने डॉक्टर से परामर्श करें। अगर इस दवा से आपको बेहोशी या चक्कर आ जाती है तो आपको गाड़ी चलाने या ऐसी किसी भी काम से बचना चाहिए जिसमें ध्यान देने की ज़रूरत होती है। आप पर इस दवा का क्या हो रहा है इसकी जांच करने के लिए आपको अक्सर ब्लड टेस्ट की आवश्यकता हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।